हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम प्रतिशत के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे जो कि सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ कि यदि 1400 का x प्रतिशत बराबर एक सौ अड़सठ दिया है तो x बराबर क्या है। देखिए यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, तो x बराबर हमें निकालना है कि कितना इसका आंसर होगा। तो देखिए 1400 दिया हुआ है तो 1400 का यानी कि हम 1400 यहाँ पे लिख लेते हैं। क्या मीन्स क्या होता है, गुणा होता है। का मीन्स गुणा हो गया x प्रतिशत, यानी कि प्रतिशत हटाने के लिए x बटा हम 100 लिख देते हैं। ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहीं पे आपको दिखाई दे रहा है। और बराबर में एक सौ अड़सठ दिया हुआ है। अब दो जीरो से दो जीरो ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे आगे क्या लिखेंगे तो चौदह एक्स बराबर क्या हो गया, एक सौ अड़सठ हो गया। अब देखिए चौदह एक्स बराबर एक सौ अड़सठ हो गया। अब x बराबर क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे ये चौदह क्या है, गुणा में है, तो इधर जाके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो एक सौ अड़सठ बटा कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। दो से काटेंगे सबसे पहले, आपको दिखाई दे रहा है दो से कट जाएगा। दो से ये कितनी बार में जाएगा, तो सात बार में जाएगा चौदह, और ये ऊपर वाला दो अट्ठे सोलह और दो चौक आठ हो गया, चौरासी बार में गया। फिर सात से इसे कट कर देंगे, सात से ये कट रहा है तो सात से कितनी बार में जाएगा, सात एकम सात और सात दूना चौदह, यानी कि x बराबर जो हमारा फाइनली आंसर आया वो कितना है, x बराबर बारह आ गया। दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए क्या दिया हुआ है, यदि x का x प्रतिशत बराबर छत्तीस तो x का मान क्या है। ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं। तो x का x प्रतिशत कितना होगा, तो देखिए x का का मीन्स क्या होता है, गुणा होता है। x प्रतिशत प्रतिशत हटाने के लिए हम क्या करेंगे, बटे में सौ कर देंगे, बराबर कितना दिया हुआ है, छत्तीस दिया हुआ है। तो ये हो गया हमारा, ये इक्वेशन हो गया। अब हम इसे क्या करते हैं, इन दोनों का आपस में गुणा करते हैं। देखिए x का x में आपस में गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे ये सौ क्या है, भाग में दिया हुआ है, तो बराबर के इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, छत्तीस सौ, यानी कि ये गुणा हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, गुणा होने पर छत्तीस सौ इसका ये गुणा होने पर हो जाएगा। X बराबर क्या होगा, x ये स्क्वायर में दिया हुआ है, जब ये स्क्वायर बराबर के इधर जाता है तो क्या हो जाता है, ये करणी में बदल जाएगा। ये जो चिन्ह है स्क्वायर का इधर जाएगा तो करणी में बदल जाएगा, यानी कि छत्तीस सौ का हमें क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। तो यानी कि छत्तीस सौ का जो वर्गमूल आता है वो कितना आएगा, साठ आएगा। तो x बराबर जो हमारा आएगा आंसर वो साठ आएगा, यानी कि ऑप्शन ए जो है हमारा सही है। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ कि यदि x का पाँच प्रतिशत का मान दस है तो x का मान कितना होगा। तो हमें डायरेक्ट क्या करना है, इसे आराम से सॉल्व करना है। देखिए x का का मीन्स क्या हो गया, गुणा हो गया, पाँच प्रतिशत दिया हुआ है, यानी कि प्रतिशत हटाने के लिए हम क्या करेंगे, पाँच बटा सौ कर देंगे का मान, यानी कि x का पाँच प्रतिशत का जो मान है वो कितना है, दस है। तो हमें क्या हो करना है, x का मान कितना होगा फाइंड करना है। तो कितना हो जाएगा, देखिए x का ये पाँच में गुणा हो जाएगा तो पाँच एक्स और बराबर ये सौ यहाँ पे भाग में दिया हुआ है, इधर जाएगा गुणा में हो जाएगा, यानी कि दस गुणे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब x बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे पाँच गुणा में है, बराबर के इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, देखिए दस गुणे सौ बटा पाँच हो गया। पाँच से ये कितनी बार में कटेगा, दो बार में कटेगा, यानी कि फाइनली जो हमारा आंसर आ गया x का, देखिए दो का इसमें गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, x बराबर दो सौ, यानी कि फाइनली जो हमारा आंसर आया वो x बराबर दो सौ हुआ, यानी कि ऑप्शन ए जो है हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चौथा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, यदि x का तीस प्रतिशत का पंद्रह प्रतिशत बराबर अट्ठारह तो x का मान बताइए। x का तीस प्रतिशत का यानी कि का का दो बार दिया हुआ है, यानी कि दोनों का गुणा होगा। देखिए क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, x का का मतलब यहाँ पे गुणा हो गया तीस प्रतिशत, यानी कि तीस प्रतिशत तीस बटा सौ हो गया। इसका भी का दिया हुआ है, यानी कि इसका भी हम गुणा करेंगे, पंद्रह प्रतिशत दिया हुआ है, यानी कि पंद्रह बटा सौ बराबर कितना है, अट्ठारह है। तो x का मान हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो देखिए अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, अब यहाँ से पाँच से ये कितनी बार में जाएगा, तीन बार में जाएगा, पाँच या पंद्रह हो गया, और ये कितनी बार में जाएगा, तो बीस बार में जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, x गुणे तीन बटा दस गुणे तीन बटा बीस बराबर कितना हो गया, अट्ठारह हो गया। तो हम x का मान क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। तो देखिए x बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह है, यहाँ पे ये दिन दोनों क्या है, भाग में है, इधर जाके क्या हो जाएगा, अट्ठारह के साथ ये लोग गुणा में हो जाएगा, अट्ठारह गुणे बीस गुणे दस बटा कितना हो जाएगा, देखिए ये तीन गुणे तीन, तीन गुणे तीन हो जाएगा। तो ये तीन से कितनी बार में अठारह कटेगा, तो छः बार में कटेगा। तीन से ये छः कितनी बार में कटेगा, तो दो बार में कटेगा, यानी कि दो, बीस और दस, इन दोनों का क्या करेंगे, गुणा करेंगे आपस में। तो देखिए क्या हो जाएगा, x बराबर क्या हो जाएगा, देखिए ये बीस दूना कितना हो गया, चालीस हो गया, और चालीस का दस में गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, तो चार सौ हो जाएगा। यानी कि x का जो फाइनली हमारा आंसर आया वो चार सौ होगा, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे क्या है, सही है। पांचवा क्वेश्चन क्या दिया भाई, यदि x का चालीस प्रतिशत बराबर पाँच सौ का दस प्रतिशत के समान हो तो x का मान क्या होगा। तो एक बार आप वीडियो पॉज कर लीजिए, आप खुद से एक बार इसे ट्राई करिए, फिर मेरे साथ आप इसका सॉल्यूशन देखिएगा। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। देखिए x का चालीस प्रतिशत यानी कि x गुणे चालीस बटा सौ, चालीस प्रतिशत बराबर, अब देखिए बराबर दिया हुआ तो हम यहाँ पे बराबर दे देते हैं, पाँच सौ का दस प्रतिशत यानी कि पाँच सौ का दस प्रतिशत दस बटा सौ हो जाएगा के समान हो, यानी कि ये समान हो तो x का मान क्या होगा। तो ये हमसे x का मान पूछ रहा है, तो x का मान कितना होगा, देखिए ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो गया, अब ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, अब क्या हो जाएगा, ये देखिए ये दो से दो बार में जाएगा और ये पाँच बार में जाएगा, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, x गुणे दो बटा पाँच बराबर कितना हो जाएगा, ये पाँच और दस आपस में क्या होगा, गुणा होगा तो पचास हो जाएगा। अब x बराबर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे पाँच यहाँ पे भाग में है, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा, यानी कि पचास गुणे पाँच, दो इधर गुणा में है, इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा। ये कितनी बार में कटेगा तो पच्चीस बार में कटेगा पचास। x बराबर जो फाइनली हमारा आंसर आएगा पच्चीस पच्चीस कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है, यानी कि x बराबर एक सौ पच्चीस जो हमारा होगा क्या होगा, फाइनली आंसर होगा। तो सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से सारे क्वेश्चन समझ में आया होगा और इस तरह के क्वेश्चंस आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।